Hello friends, welcome back to our channel. तो देखिए, आज मैं एक ऐसा DIY आप लोग के सामने ला रही हूँ जो कि शायद ये सभी के घर में होंगे और इसको फेंकने का भूल आप लोग कभी मत कीजिएगा। वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए, इसके अंदर इतना अच्छा प्लास्टिक जैसा लगा हुआ होता है, जैसे कि ग्रो बैग में लगा हुआ होता है। तो आज मैं सोची कि सबको हटा के कबाड़ी वाला को दे दूँ। तो मैं जैसे ही देने गई, फिर मुझे ध्यान आया, मैं अपने हाथ में उठाई और बोली कि मैं क्यों इसको फेंक रही हूँ, इस, इससे तो कमज़ोर ग्रो बैग होते हैं जिसमें हम लोग प्लांट लगाते हैं। फिर मैं लाई और आइडिया लगाई कि इसको किस तरह बनाऊँ। तो देखिए, जिसका चैन ठीक है, जैसे ये बिल्कुल नया कवर है, बस मैं रखना नहीं चाहती हूँ इसलिए इसका। तो देखिए, चैन मैं लगा दी, कुछ भी नहीं करना है, बिल्कुल दो मिनट में एक ग्रो बैग बनने वाले हैं। देखिए, चैन को मैं लगा दी और फिर आप चाहें तो ऐसे चैन को एक तरफ का मुंह को खोल के भी लगा सकते हैं और जो बाहर से निकलने वाला पार्ट है इसको काट भी सकते हैं। और देखिए, इसका ये बिल्कुल नया है लेकिन इसका चैन ख़राब है। तो इसमें मैं क्या सोच रही हूँ कि चारों तरफ से इसमें मैं मशीन चला दूँ और एक काम आप हाथ से भी कर सकते हैं और उससे भी नहीं होगा तो देखिए, अगर चैन थोड़ा सा भी ठीक है तो आप इसका जो बाहर निकलने वाला पार्ट है, जो V I P को मतलब बाहर निकलता है जिससे ये अच्छा से सेट होता है, इस पार्ट को काट के हटा सकते हैं और साइड से देखिए मशीन चला सकते हैं आप इस तरह के। तो मैं दोनों जिप को पकड़ के, मतलब दोनों चैन को पकड़ के चारों ओर से सिलाई कर दे रही हूँ। इस भाग को मैं काट दूँगी जो कि बड़ा बड़ा होल दिख रहा है, क्योंकि इतना बड़ा होल तो नहीं चाहिए। तो इसे चौड़ा चौड़ा दो दो प्लांट लगाने का चौड़ा चौड़ा बैग ग्रो बैग बन जाएगा। बहुत मजबूत है फ्रेंड्स, तो इसको मत फेंकिए। एक कैमरा में पूरा ग्रीन नहीं दिख रहा है, लेकिन देखिए चैन ख़राब हो गया है। तो बस मैं यहाँ से साइड से काट दूँगी और काट के और फिर इसी का आप ऊपर का भाग बना सकते हैं। तो देखिए मैं कट कर रही हूँ और आप लोग भी ध्यान से देखिए कि देखिए एक हाथ से कोई भी काम करना बहुत मुश्किल होता है, तो पूरा दिखाने में दिक्कत होता है। और मेरे पास कोई बच्चे भी नहीं रहते हैं जिससे मैं ये कैमरा पकड़ने का या करके दिखाऊं आप लोग से, तो थोड़ा सा दिक्कत से ही दिखाती हूँ, लेकिन हर चीज़ दिखाने का कोशिश करती हूँ जिससे आप लोग के घर में भी हो इतनी अच्छी अच्छी चीज़ है तो इसको मत फेंकिए। फ्रेंड्स, जो ग्रो बैग हम ऑनलाइन ये सब लेते हैं उससे भी ज़्यादा मजबूत है ये, बहुत अच्छा है। इसका मैं बना के आप लोग को दिखाऊंगी। और देखिए जो पीछे वाला साइड था उसको मैं कट करके हटा रही हूँ। तो पूरा तो कैमरा में नहीं दिख रहा है, लेकिन मैं अभी दिखाऊंगी कि इसको किस तरह बनाई हूँ। देखिए चारों ओर से मैं जिप को सिलाई कर दी और आप चाहें तो इसमें होल बनाएं, चाहें तो नहीं भी बना सकते हैं। देखिए जो जिप के अंदर का भाग है उसमें जाली जैसा होता है, तो उससे आपका पानी निकल जाएगा, ओवर वाटरिंग नहीं होगा। देखिए इतना मजबूत मजबूत ग्रो बैग रेडी हो गया। और देखिए मैं साइड से इसको सिलाई कर दे रही हूँ, जो कट की हूँ भाग को ऊपर का, उससे मैं सिलाई कर दे रही हूँ, इसलिए कि एक खुले नहीं। देखिए कितना मज़बूत बन गया और ये बहुत चौड़ा हो रहा था तो इसको साइड साइड से भी थोड़ा सा मैं थोड़ा सा कवर कर दी। देखिए अगर चाहें तो आप इसको खोल भी सकते हैं और चौड़ा वाला बैग बनाना है तो। और दो प्लांट इसमें आराम से चलेगा, कम से कम ये पंद्रह इंच बीस इंच का तो होता ही है फ्रेंड्स। देखिए कितना मज़बूत ग्रो बैग बन के रेडी हो गया। अगर पसंद आए तो आप लोग ज़रूर बनाइए। देखिए इसमें आप अभी मैं प्लांट नहीं लगाऊंगी, जिस दिन लगाऊंगी। देखिए दोनों दो ग्रो बैग का निकाली हूँ कट करके पीछे वाला भाग का, और दोनों का जिप लगा के मैं सिलाई कर दी, तो ये काफ़ी मजबूत हो गया। और मैं एकदम आप लोग को यकीन दिलाती हूँ कि ये तीन चार साल तो आराम से चल जाएंगे। अब देखिए एक बचे हुए हैं, लेकिन मैं सुबह सुबह ही लेके बैठ गई हूँ तो अभी नहीं करूँगी। आप तीन चार तरह से इसका बना सकते हैं, चाहे तो आप पीछे वाला पोर्शन को ही सिलाई कर सकते हैं। और देखिए इतना मजबूत ग्रो बैग बना दी मैं, और इतना सुंदर लग रहा है, कैमरा में उतना अच्छा नहीं लग रहा है। आप चाहें तो इस पर DIY भी कर सकते हैं। जैसे कि अभी तो मैं इसको भर के नहीं दिखाऊंगी क्योंकि काफ़ी बारिश हो रहा है। और दोनों साइड से टांग सकते हैं, इसको कहीं भी ले जा सकते हैं। Thank you.